Hey everyone, welcome to CLAT point and let's start today session. आज का हमारा सेशन जो है वो FATF की ग्रे लिस्ट के ऊपर होने वाला है, क्योंकि इस लिस्ट के अंदर टर्की को भी इंक्लूड कर दिया गया है। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए, ये अभी न्यूज़ में रहने का जो कारण है वो ये है कि FATF, जिसका फुल फॉर्म होता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इन्होंने टर्की को आ, साथ ही साथ टर्की के साथ साथ जॉर्डन एंड माली को, तीनों को इंक्लूड कर दिया है FATF की ग्रे लिस्ट के अंदर, जिसको जुरिडिक्शंस अंडर इंक्रीज मॉनिटरिंग भी कहा जाता है या फिर FATF की ग्रे लिस्ट भी कहा जाता है। कुछ दिन पहले आपने ये FATF की ग्रे लिस्ट का नाम पाकिस्तान के केस में सुना होगा। तो ऐसा नहीं है कि ये अभी अचानक से पहली बार ये नाम सुनने में आया है। FATF जो है वो काफी न्यूज में रहती है ये संस्थान या ऑर्गेनाइजेशन, और आपकी CLAT या फिर जितने भी लॉ एंट्रेंस टेस्ट है जैसे कि डीयू या एक्सेट्रा एक्सेट्रा, उन सब में इससे क्वेश्चन आने की काफी संभावना होती है। अब बात करते हैं FATF की ग्रे लिस्ट में अभी कितने मेंबर्स हैं। तो presently after including Jordan and Mali, Turkey, इसमें 23 कंट्रीज जो हैं वो लिस्ट के अंदर इंक्लूड हो चुकी हैं। पहले थोड़ा सा टर्की का हम लोकेशन देख लेते हैं। तो देखिए, टर्की जो है वो कहीं आपका इस जगह पे पड़ती है, इसके अड़ोसी पड़ोसी सीरिया हो गया, इधर जॉर्जिया हो गया, रशिया हो गया, इधर यूक्रेन हो गया। एक चीज आपको पता होना चाहिए, ये ऐसी नॉलेज के लिए है कि जो पहले ऑटोमन एम्पायर हम एक सुनते थे बहुत समय पहले, वो प्रेजेंट डे टर्की ही है। पहले इस एरिया को थोड़ा बड़ा होता था, अब तो थोड़ा छोटा हो चुका है। तो ये जो आसपास का एरिया था ये सब ऑटोमन एम्पायर में आता था और मोस्टली टर्की से ही उसको लीड किया जाता था, और अब ये प्रेजेंट डे टर्की है। अगर हम बात करें जॉर्डन एंड माली की, तो देखिए ये आपका माली है और यहाँ आपका पड़ता है सीरिया के बगल में जॉर्डन, इजराइल और सीरिया के बगल में आपका पड़ता है जॉर्डन। तो यहाँ पे इन तीनों कंट्रीज को FATF ने ग्रे लिस्ट के अंदर इंक्लूड कर दिया है। अब ये ग्रे लिस्ट होती क्या है, एक ब्लैक लिस्ट भी होती है, सब जानेंगे। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि CLAT POINT पे हमारे इस प्लेटफॉर्म के ऊपर काफी सारे कोर्सेज चल रहे हैं लॉ एंट्रेंस टेस्ट के लिए, जिसमें आप अपने आप को इनरोल कर सकते हैं। इसमें इनरोल करने के लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है डिस्क्रिप्शन से हमारी ऐप की लिंक है, आप हमारी ऐप डाउनलोड करिए। आप वहां से हमारा CLAT यूजी का लीगल प्लस जीके का जो कोर्स है, जो इंक्लूड कोर्स है जिसमें दोनों ही आपके सब्जेक्ट्स कवर कराए जाएंगे, या फिर CLAT का सिर्फ लीगल का आपको लेना है, या DU LLB का 3 साल का जो हमारा कोर्स है, पीयू एंट्रेंस का जो हमारा 5 साल का कोर्स है, आ, मतलब पीयू जो 5 ईयर लॉ होता है उसका जो कोर्स है, ठीक है, CLAT PG, CLAT LLM की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमारा कोर्स है। एंड CLAT का जो हमारा सबसे ट्रेंडिंग कोर्स है वो है CLAT जीके बूस्टर, जिसमें हम आपके CLAT के पर्सपेक्टिव से जीके कवर कराते हैं। तो आप इन सब में से किसी में भी अपने आप को इनरोल कर सकते हैं, जिसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, हमारी ऐप डाउनलोड करनी है और वहां से इसमें से कोई सा भी कोर्स आप परचेस कर सकते हैं। इस सेशन की पीडीएफ के लिए आप हमारे telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जहां से आपको और भी स्टडी मटेरियल्स आपके एग्जाम्स के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहेंगे। अब बात करते हैं कि क्या FATF को मजबूर करता है कि किसी भी कंट्री को ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाए। तो मैं बहुत ही सिंपल शब्दों में पहले आपको इसको समझाना चाहता हूं। देखिए, एक कंट्री है जिसका नाम है ए, ठीक है। इस कंट्री को ए नाम नहीं देते, इस कंट्री को हम नाम देते हैं साकिस्तान। क्या नाम देते हैं गाइस? साकिस्तान, समझ सकते हो आप, है ना, ठीक है। तो ये जो साकिस्तान है ना, इसको एक ए नाम की संस्थान ने एक लाख रुपए दिए। कितने दिए गाइस? एक लाख रुपए ए नाम की संस्थान ने साकी लाख, साकिस्तान को दे दिए। अब साकिस्तान की सरकार ने इस एक लाख रुपए का यूज जो है वो कर दिया किस चीज के लिए? टेररिज्म को प्रमोट करने के लिए, टेररिज्म को बढ़ाने के लिए। ऐसी कंट्रीज का पता कैसे चलेगा कि जो कंट्रीज में टेररिज्म को फंडिंग करी जा रही है या फिर जिस कंट्री को कोई पैसा देगा तो टेररिज्म को प्रमोट करने में यूज हो सकता है। तो यहां पे ये जो FATF है ना, ये एक वॉचडॉग की तरह काम करती है। ये, ये सुनिश्चित करती है कि इन कंट्रीज को पैसा बहुत सोच समझ के दिया जाए। बेसिकली ग्रे लिस्ट में कोई कंट्री डाल दी जाती है तो ऐसा माना जाता है कि there is probability कि मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा वहां पे काफी ज्यादा यूज हो रहा है इन प्रमोटिंग टेररिज्म, और ऐसी कंट्रीज को अगर कोई फंड देगा तो फिर वो टेररिज्म को प्रमोट करने के लिए वो फंड यूज हो सकता है। तो ये होती है FATF की ग्रे लिस्ट। अब इसी तरीके से FATF की एक ब्लैक लिस्ट भी होती है। What is the difference between FATF की grey list and black list? तो ग्रे लिस्ट जो है आप ऐसा कह सकते हो थोड़ी सी हल्की होती है, ब्लैक लिस्ट मतलब ये कंट्री तो बिल्कुल ही बेकार है, इसको तो दो ही मत, ठीक है। अब थोड़ा सा इसका टर्मिनोलॉजीज जो है वो भी देख लेते हैं। तो ब्लैक लिस्ट कंट्रीज को ये भी बोला जाता है नॉन कॉम्परेटिव कंट्रीज और टेरिटरीज, NCCTs भी बोलते हैं इसे। ये वो कंट्रीज होती हैं जिनको अगर आप पैसा दोगे तो भैया वो पैसा जो है वो पूरा का पूरा आपका यूज हो सकता है terror funding and money laundering activities के अंदर। ग्रे लिस्ट में तो प्रोबेबिलिटी होती है, ब्लैक लिस्ट में तो मतलब गारंटी टाइप का हो जाता है। तो इसीलिए ग्रे लिस्ट को मैंने बोला है थोड़ा लाइट होता है, ब्लैक लिस्ट जो है थोड़ा सा ज्यादा हैवी टर्म है और कोई कंट्रीज में डाल दी जाए तो उसे काफी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। अब जो लिस्ट आई है इसमें और कुछ कंट्रीज का नाम हटाया भी गया है। तो FATF ने, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने बोट्सवाना एंड मॉरिशस इन दोनों का नाम हटा दिया है ग्रे लिस्ट में से, और साथ ही साथ जोड़ दिया है टर्की, माली और आपका जॉर्डन, ठीक है। देखो लोकेशन ना याद ना भी रहे तो चलेगा, आप लोग कोई यूपीएससी का एग्जाम नहीं दे रहे हैं कि आपको पता हो या मतलब नहीं हो, लेकिन लोकेशन अगर दिमाग में आ जाती है ना तो आपको कन, जो कंसेप्ट होता है वो याद करने में या फिर उसके बारे में न्यूज़ में अपने रखने में काफ़ी ईजी रहता है, दिमाग में रखने में ईजी रहता है। तो इसलिए मैंने मैप दिखाया कि अगर आप लोग को याद रहे तो इट विल बी बेटर, ठीक है। इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हैं, FATF countries के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। तो एज ऑफ जनवरी 2021 There are 39 members countries in FATF. India जो है वो इसका मेंबर है। अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि क्या इंडिया इसमें से किसी का मेंबर है या इंडिया मेंबर है कि नहीं है, तो ध्यान रखिएगा जून 2010 से इंडिया जो है FATF का मेंबर है। और पहले हमारे पास ऑब्जर्वर स्टेटस था 2006 से 2010 के बीच में, लेकिन 2010 से इंडिया जो है इसका मेंबर बन गया है। FATF की कुछ ऑब्जर्विंग कंट्रीज भी हैं जैसे कि इंडोनेशिया, ठीक है, और भी बहुत सारी है, लेकिन अपने को एक दो जो अपने आसपास की हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। हेडक्वार्टर्स क्या है? पेरिस, फ्रांस के अंदर। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट इसका है बुसान, कोरिया के अंदर, और कोई रीजनल ऑफिसेस इनके नहीं होते हैं, ठीक है। FATF के जो प्रेसिडेंट हैं फिलहाल वो हैं डॉक्टर मार्कस प्लियर, जो कि जर्मनी के हैं, और इन्होंने 2020 में, फर्स्ट जुलाई 2020 में इस पोजीशन को संभाला था। वहीं FATF के जो एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी हैं वो हैं डेविड लेविस, जो कि यूके के हैं, ठीक है। तो ये भी आपको इस संस्थान के बारे में पता होना चाहिए। अब FATF के टाइप की कुछ रीजनल बॉडीज और हैं हमारे विश्व के अंदर, वर्ल्ड के अंदर, थोड़े से याद रहे तो ठीक है, नहीं भी याद रहे तो भी चलेगा। जैसे कि मनीवेल है, ये यूरोपियन यूनियन कंट्रीज का इस तरीके की ऑर्गेनाइजेशन है। इसके बाद मीना FATF है, Middle East and North African FATF भी बोलते हैं इसे। EAG है, ईस्ट एशियन ग्रुप, APG है, Asian Pacific group, ESAAMLG है जिसको Eastern and Southern African AML group भी बोलते हैं। फिर एक ग्याबा है, इसको बोलते हैं groupie inter government de action country ला ब्लांचमेंट अफ्रीकी। और फिर एक आपकी है गैफीसूट, साउथ अफ्रीकन FATF बोलते हैं इसे। फिर एक होती है CFATF जिसको कैरिबियन FATF भी बोलते हैं, और एक होता है आपका APG। अब देखिए यहाँ पे आपको एक बात समझनी है कि ये मैंने आपको क्यों बताया है, ठीक है, अगर आपको फुल फॉर्म याद रहे, इसमें से कुछ आप याद रख सकें तो बेटर है, अच्छी बात है, क्योंकि अगर जो CLAT में तो ऐसे फुल फॉर्म वाले क्वेश्चन अब नहीं पूछे जाते, लेकिन जो अदर लॉ एंट्रेंस पूछेंगे वहाँ पे कुछ ऐसे फुल फॉर्म वाले क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं DUU में। प्लस CLAT में जो पैराग्राफ वाला पैटर्न है उसमें इस तरीके के क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई फला जगह पे FATF टाइप की संस्थान है उसका नाम क्या है। तो ठीक है, आप इसको याद कर लेंगे तो अच्छा ही रहेगा, बुरा कुछ यहाँ पे नहीं होगा। जल्दी से एक बार रिवाइज करते हैं। हमने FATF के बारे में देखा, हमने देखा इसने टर्की को, जॉर्डन को, माली को इंक्लूड कर दिया है FATF की ग्रे लिस्ट के अंदर। करेंटली 23 कंट्रीज में हो चुकी हैं। फिर हमने देखा कि FATF जो है वो ग्रे लिस्ट में क्यों डालता है। फिर हमने ये भी देखा कि बोट्सवाना एंड मॉरिशस को इससे निकाल दिया गया है। फिर हमने black list and grey list में अंतर देखा, हमने को ये पता पड़ा कि ब्लैक लिस्ट ज़्यादा खतरनाक है, ग्रे लिस्ट थोड़ी सी कम खतरनाक है। फिर हमने देखा इसमें 39 मेंबर कंट्रीज हैं जनवरी 2021 के अनुसार, और 2006 से 2010 तक भारत ऑब्जर्विंग स्टेट था। 2010 में भारत को इसका मेंबर बनाया गया है। पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो है मार्कस प्लेयर जो कि जर्मनी के हैं। तो this is it about FATF।
गाइज अगर आप लोग, फिर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार जाके इस पेज को हमारे जरूर विजिट करिए। जो लोग डेस्कटॉप से विजिट कर रहे हैं वो W W W dot clat point dot com पर जाके सर्च कर सकते हैं, और जो लोग मोबाइल से देख रहे हैं वो लोग एंड्रॉयड ऐप हमारी डिस्क्रिप्शन से जाके डाउनलोड करके इसमें से किसी भी कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं, चाहे वो CLAT का यूजी का पेपर हो, CLAT यूजी के लिए जीके बूस्टर, लीगल रीजनिंग का कोर्स चल रहा है, DU LLB का तीन साल का एंट्रेंस का कोर्स चल रहा है मात्र तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, पीयू एंट्रेंस की जो तैयारी कर रहे हैं उनका भी कोर्स चल रहा है, प्लस CLAT जीके बूस्टर जो है और CLAT एलएलएम का भी कोर्स हमारा चल रहा है। तो आप इसमें से किसी में भी अपने आप को एनरोल कर सकते हैं और इसके लिए आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी होगी। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।